ओम श्री गुरुभ्यो नमः। Khammam और SURYAPET जिलों के संयुक्त जिला विद्याशाखा अधिकारी जी श्री मदन मोहन जी को और सभी हिंदी अध्यापकों को मेरा नमस्कार। नौवीं कक्षा के छात्रों को स्वागत करते हुए मैं अपना परिचय बताती हूँ। मेरा नाम रावूरी पद्मश्री है। मैं हिंदी अध्यापिका हूँ। मैं Khammam जिले के कोणिजरला मंडल के ZPHS Singarayapalem में काम कर रही हूँ। आज मैं आपको एक कहानी बताना चाहती हूँ जो आपके किताब में है। यह चित्र देखिए आप, यहाँ पर एक पक्षी है, पक्षी का चित्र है। कुछ पक्षियों के नाम बताइए बच्चों, कुछ पक्षियों के नाम बताइए। आपको मालूम है ये पूरे नाम, एक बार देखते हुए मेरे साथ पढ़िए। कबूतर, उल्लू, तोता, बत्तख, मुर्गा, मोर, कौवा, हंस, बटेर, सारस, कोयल, बुलबुल, राम चिरैया, शुतुरमुर्ग, गौरैया, गिद्ध। बच्चों, आपके पास किताब है और एक नोट्स, एक पेन लाकर बैठ जाइए। जहाँ कहीं भी व्याकरणांश, नए शब्दार्थ लिखने की ज़रूरत पड़े तो अपने किताबों में लिख लीजिए। यहाँ पर आपको तो ये पूरे पक्षियों के नाम मालूम है, पक्षियों के बारे में भी मालूम है। कुछ पक्षी हैं मधुर स्वर में गाना गाते हैं। कोयल, कोयल मधुर स्वर में मीठे मीठे आवाज़ में गाती हैं। और दूसरा तोता, तोता को हम छोटे छोटे शब्द सिखाएंगे तो वो, वो शब्द फिर कहती हैं। ऐसा ही एक पक्षी है, वह पक्षी मधुर स्वर में गाना गाती हैं।
वह अपने गाने से पूरे श्रमिकों को, किसानों को जो थकावट होती है उस थकावट को दूर करती हैं। ऐसे एक मधुर गीत गाने वाले गाने वाली चिड़िया के बारे में आज हम जानेंगे। देखिए बच्चों, पाठ का नाम क्या है? गाने वाली चिड़िया। क्या है? गाने वाली चिड़िया। यहाँ देखिए बच्चों, कुछ चित्र आपको दिखाई दे रहे हैं। चित्र देखिए, ध्यान से देखिए। मैं प्रश्न पूछूंगी, इनके बारे में आपको उत्तर देना पड़ेगा। तो इसीलिए जो चित्र आप देख रहे हैं उन चित्रों को अच्छी तरह से ध्यान से देखिए। और दूसरा चित्र है, किसान खेती बाड़ी कर रहा है और यहाँ पर भी खेत में काम कर रहे हैं। और यहाँ भी देखिए, सब लोग मिलकर खेत में काम कर रहे हैं। ये श्रमिक हैं, श्रम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, बोझ अपने सिर पर रखकर चल रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए मेहनत, श्रमिक हैं। इन सब चित्रों को आपको देखने के बाद जो मन में आया उनको मैं प्रश्न के द्वारा पूछना चाहती हूँ। यहाँ पर एक चित्र है, चित्र के नीचे प्रश्न है, प्रश्नों के उत्तर आपको देना पड़ेगा। पहला चित्र है, पहला प्रश्न है, चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है? पहला प्रश्न है, चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है? यहाँ इस चित्र में आपको क्या क्या दिखाई दे रहा है? किसान, बैल, हल, खेत आदि। है ना बच्चों, समझ में आया ना आपको? आपको भी यही दिखाई दिए ना? और दूसरा प्रश्न है, वे क्या कर रहे हैं? यहाँ जो किसान है वह क्या कर रहा है? वह हल जोत कर खेती बाड़ी कर रहा है। हल जोत कर खेती बाड़ी कर रहा है। और तीसरा प्रश्न है, इनकी इनकी मेहनत पर अपने विचार बताइए। इनकी मेहनत पर अपने विचार बताइए।
किसान तो बड़े परिश्रमी होते हैं। किसान बड़े परिश्रमी होते हैं। वे अपने पशुओं के साथ खेतों में दिन रात कड़ी मेहनत करते हैं। अपने पशुओं के साथ खेतों में दिन रात श्रम करता है। क्यों? क्योंकि वह श्रम करने से ही हमें खाने को खाद्यान्न मिलता है। अन्न, हमें अन्न उत्पादन करने वाला, उगाने वाला, हमें अन्न देने वाला तो किसान ही हैं। किसान हमारे देश के रीढ़ हैं। किसान के बिना हमें खाना नहीं मिलता है, इसीलिए वह वे हमारे अन्नदाता हैं। ओके बच्चों, समझ में आए ना आपको तीनों प्रश्नों के उत्तर आप लिख लिए और ये है उनके आंसर्स। उत्तर हमने पहले जान लिए हैं और आगे चलेंगे। हाँ, यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है? प्रमुख साहित्यिक विधाएं इस प्रकार है। विधाएं बोले तो प्रक्रिया, प्रक्रियालु। ओके बच्चों, सभी भाषाओं में रहते हैं। इंग्लिश में इन्हें डिस्कोर्सेस कहते हैं। तो हिंदी में जो विधाएं हैं उनके बारे में आप जानिए। नाटक, एकांकी, उपन्यास, कहानी, आलोचना, निबंध, संस्मरण, रेखाचित्र, आत्मकथा, जीवनी, डायरी, यात्रावृत्त, रिपोर्ताज, कविता। इनमें से आपको कुछ मालूम है। नाटक मालूम है, उपन्यास, नवला, कहानी, कथा, నిబంధ్, వ్యాసం, జీవని వృత్త, జీవితం గురించి ఎవరైనా ఒక గొప్ప వ్యక్తి గురించి రాయడం। और यात्रा वृत्तांत, जो यात्रा हमने देखा है उस यात्रा के बारे में लिखना, कविता। ओके, ये पूरे विधाएं हिंदी में रहते हैं। अब जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं वह पाठ कहानी विधा में है। किस विधा में है बच्चों? कहानी विधा में है। तो अब बोलिए, इस कहानी का नाम क्या है? इस कहानी का नाम क्या है बच्चों? गानेवाली चिड़िया। आपके समझ में आए? अब हम जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं वह पाठ कहानी विधा में है।
कहानी, कहानी शब्द वह धातु के साथ आनी कृत प्रत्यय जोड़ने से बना है। कहानी में दो शब्द है, कह प्लस आनी, आनी प्रत्यय जोड़ने से बना है। कह का आशय है कहना से है। कह, कह का कहना, कह बोले तो कहना। किसी घटना या बात का सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया जाना ही कहानी है। किसी भी घटना या बात, किसी भी विषय को हम सुंदर ढंग से, अच्छे ढंग से प्रस्तुत किया जाना ही कहानी है। बच्चों को तो कहानी बहुत पसंद आते हैं, इसीलिए बचपन से ही हमारे दादी, नानी, दा-, दादा वैसा हमें अच्छे अच्छे कहानियाँ, नीति कहानियाँ बताते हैं, हम सुनते हैं। इसीलिए बच्चों को बचपन से ही कहानियाँ बहुत पसंद आते हैं। तो आज के कहानी हम पढ़ेंगे। उद्देश्य, इस कहानी आपको क्यों दिया गया है इस पाठ में, इस पुस्तक में ये क्या उद्देश्य से दिया गया है, अब जानेंगे। कहानी पढ़कर समझना, कहानी जो है वह पढ़कर समझना, अच्छी तरह से समझना और कोई सरल कहानी लिखने का प्रयास करना। प्रयास करना का अर्थ क्या है? प्रयत्न करना। हम भी अच्छे से छोटी या सरल कहानी लिखने का प्रयत्न करना चाहिए। इस पाठ का उद्देश्य यही है। जो, जो भी छोटी कहानी है तो वह पढ़कर अपने आप समझ लेना और एक छोटी सी कहानी लिखने का प्रयत्न करना इस पाठ का उद्देश्य है। चलिए बच्चों, अब हम कहानी पढ़ेंगे। इस कहानी में जानने की बात यह है कि बच्चों, कहानी गुजर गया होता है, यानी भूतकाल का होता है। जो भूतकाल का कहानी हम जान पढ़ रहे हैं अब भूतकाल का, भूतकाल का है तो हमें आ, कैसे पता चलता है? क्योंकि वाक्य के अंत में ता, ते, ती हो गया ऐसा आए तो हमें भूतकाल समझ में आता है। जो भी कहानी हम तेलुगु में भी ऐसा ही बोलते हैं, ఒక రాజు ఉండేవాడు, हो गया वो पूरा, उसके बारे में वैसा बोलते हैं। एक कहानी बोलना है तो పూర్వకాలంలో ఒక రాజు ఉండేవాడు ऐसा बोलते हैं। इसी प्रकार हिंदी में भी एक राजा था, एक राजा था।
वह बहुत ही सुंदर महल में रहता था। वह कहाँ रहता था? एक बहुत ही सुंदर महल में, చాలా అందమైన महल राजभवनम में रहता था। कौन रहता था राजमहल में? राजा रहता था। वह महल कैसा था? बहुत सुंदर था। उसे अपने महल पर बहुत गर्व था। किसे अपने महल पर बहुत गर्व था? राजा को अपने महल पर बहुत गर्व था। गर्व का शब्द का अर्थ क्या है? घमंड। उस महल को देखने संसार के कोने कोने से यात्री आते थे। उस महल को देखने संसार के कोने कोने से यात्री आते थे। संसार, इसका पर्यायवाची शब्द है दुनिया, विश्व, जग, जगत आदि। కోన కోనే, కోనే కోనే शब्द का अर्थ है మూల మూలల నుంచి, ప్రపంచంలోంచి నలుమూలల నుంచి यात्री आते थे, यात्री आते थे। यात्रियों ने अपने यात्रा वर्णन में महल की सुंदरता के बारे में कई बातें लिखी। वो या, जो यात्री आते थे वे लोग महल के सुंदरता के बारे में वर्णन बहुत सुंदरता के बारे में कई बातें लिखी। किसमें लिखे थे? यात्रा वर्णन किताब में। अपने आपने अप, वो जो महल देखे उस महल के सुंदरता कैसी है उस उसके बारे में भी बारे में लिखे थे। उन्होंने एक गाने वाली चिड़िया के बारे में भी लिखा। उन्होंने वे लोग जो यात्री आए थे महल को देखकर महल के सुंदरता के बारे में लिखे थे और एक गाने वाली चिड़िया के बारे में भी लिखे थे। यह चिड़िया महल के पास वाले जंगल में रहती थी। यह चिड़िया कहाँ रहती थी? जंगल के पास वा जंग महल के पास वाले जंगल में रहती थी। जंगल इस शब्द का पर्यायवाची क्या है? वन, कानन। ओके बच्चों, चिड़िया कहाँ रहती थी? महल के पास वाले जंगल में रहती थी और वह मधुर स्वर में गाती थी। वह कैसे गाती थी? मधुर स्वर में गाती थी। पहला अनुच्छेद आपके समझ में आया बच्चों? तो अब दूसरा अनुच्छेद। राजा ने इस चिड़िया को कभी नहीं देखा था। राजा ने उस चिड़िया को कभी भी नहीं देखा था। यात्रियों का यात्रा वर्णन पढ़ने से राजा को चिड़िया के बारे में पता चला। फिर राजा को कैसे पता चला चिड़िया के बारे में? यात्रियों का यात्रा वर्णन पढ़ने के बाद राजा को चिड़िया के बारे में पता चला।
ओके बच्चों, राजा ने उस चिड़िया को देखना चाहा। राजा उस चिड़िया को देखना चाहा और अपने सेवकों सेवकों को बुलाकर कहा। उन्होंने अपने जो सेवक रहते हैं उन लोगों को बुलाकर एक बार कहा। क्या कहा उन लोगों से? तुम लोगों ने कभी मुझे गानेवाली चिड़िया के विषय में नहीं बताया। तुम लोगों ने, सैनिक लोग भी कभी भी कोई भी गानेवाली चिड़िया के विषय में नहीं बताया। जाओ जंगल से उस चिड़िया को पकड़ ले आओ। जाओ आप लोग जाकर क्या करना, जंगल से उस चिड़िया को पकड़ ले आओ। मैं उसका गाना सुनना चाहता हूँ। क्या करना चाहता है राजा? चिड़िया के गाना को सुनना चाहते हैं। समझ में आए ना बच्चों? राजा उस चिड़िया के गाने को सुनना चाहते थे, इसीलिए अपने सेवकों को बुलाकर बोला, तुम लोग जाकर जंगल से उस चिड़िया को लाओ, मैं उन उन चिड़िया के गाना को सुनना चाहता हूँ। यहाँ दो अनुच्छेदों के नए शब्दार्थ है, देखिए। बहुत, చాలా, సుందర్, అందమైన, కోన, మూల, యాత్రి, యాత్రికులు, చిడియా, పక్షి, స్వర్, గొంతు, వర్ణన్, వర్ణన, గానా, పాట పాడటం, పాట और दूसरा अर्थ है పాడటం, ढूंढना, వెదకటం, జానన, తెలుసుకొనుట, రాస్తా, దారి, తకాన్, అలసట, అనురోధ్, ప్రార్థన, విన్నపం, ఆవాజ్ దేనా, పిలవటం, హరాబరా, పచ్చపచ్చని, ఖేత్, పొలం, అవశ్య, తప్పకుండా, ఖేతీ బారి, వ్యవసాయము. ओके बच्चों, अब तीसरा अनुच्छेद पढ़ेंगे। राजा के सेवकों ने भी उस चिड़िया की चिड़िया को कभी नहीं देखा। राजा के जो सेवक है वे भी उस चिड़िया को कभी नहीं देखा देखा था और ना ही पूरे दरबार में कोई इस विषय के बारे में कुछ जानता था। दरबार में जो है, जो लोग है, वो लोग भी कभी उस चिड़िया को नहीं देखे थे, नहीं जानते थे। इसीलिए कोई भी उस चिड़िया के बारे में राजा को नहीं बताया। सभी को जो दरबार में लोग हैं उन लोगों को भी नहीं मालूम है। चिड़िया को ढूंढने सैनिक जंगल में गए। उस चिड़िया को ढूंढने के लिए, ढूंढना शब्द का अर्थ है వెతకుట, వెతకటం।
వెతుకుతూ सैनिक कहाँ गए? जंगल में गए। ढूंढते ढूंढते उन्हें एक लड़की मिली। कहीं ढूंढने पर उस उन सेवकों को एक लड़की मिली। चिड़िया तो नहीं मिली, लेकिन एक लड़की मिली जिसने चिड़िया को गाते हुए देखा था। वो लड़की जो है, वह लड़की चिड़िया को गाते हुए देखा था। गाने वाली चिड़िया का नाम लेते ही वह बोली, गाने वाली चिड़िया का नाम लेने पर वह लड़की ने क्या बोली कि हाँ हाँ मैं जानती हूँ। क्या बोली वो लड़की? हाँ हाँ मैं जानती हूँ। किसे जानती है? गाने वाले चिड़िया को वह जानती है, क्योंकि वह जंगल में उस गाने वाली चिड़िया को देखी थी, इसीलिए से, से, सेवकों से बताई कि मैंने उस चिड़िया को देख जानती हूँ। उस गाने वाली चिड़िया को वो वह कितने मधुर स्वर में गाती हैं। यहाँ देखिए, वो वह कितने मधुर स्वर में गाती हैं। वो वाह ऐसे शब्द आश्चर्य का बोध करते हैं। आश्चर्य, इन्हें विस्मयादिबोधक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? विस्मयादिबोधक। वाह, हाय, वो अगर वाक्य में आए तो पहचान लीजिए बच्चों, ऐसे शब्द जो है आश्चर्य का बोध करते हैं, इन्हें विस्मयादिबोधक कहते हैं। इनके साथ हम पहले अनुच्छेद में भी पढ़े थे, के पास, के दूर, के ऊपर आदि शब्द स्थान का संबंध प्रकट करते हैं, इन्हें संबंध बोधक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? संबंध बोधक कहते हैं। तो यहाँ पर वो वह कितने मधुर स्वर में गाती हैं, वो आश्चर्य को प्रकट कर रहे हैं, इसीलिए इन्हें हम इस शब्द को हम विस्मयादिबोधक कहते हैं। जब मैं यहाँ से काम समाप्त करके संध्या समय घर लौटती हूँ तो वह मुझे रास्ते पर अपना मीठा मीठा गाना सुनाती हैं। वह बता रही हैं लड़की, जब वह अपना काम पूरा करके शाम को शाम के समय घर लौटती हैं तो रास्ते भर में चिड़िया के गाना सुनती हुई घर लौट जाती हैं। सुनने पर क्या होता है, इससे मेरी सारी थकान दूर हो जाती है। थकान शब्द का अर्थ है अलसटा। जो लड़की सुबह से शाम तक काम करती हैं तो थक जाती हैं, उस पूरे थकान को ये चिड़िया के गाना सुनकर भूल जाती हैं।
ऐसा लड़की ने उन सैनिकों से बताई, सेवकों से बताई। सैनिकों ने, सैनिकों के अनुरोध पर, अनुरोध शब्द का अर्थ क्या है? प्रार्थना, विन्नपम। सैनिकों के अनुरोध पर लड़की ने चिड़िया को आवाज दी। सैनिकों ने पूछने पर, अनुरोध करने पर लड़की ने चिड़िया को बुलाई। आवाज देना शब्द का अर्थ क्या है? बुलाना। क्या बोली? मेरी छोटी सुंदर चिड़िया, मेरी छोटी सुंदर चिड़िया, हमारे राजा तुम्हारा मधुर संगीत सुनना चाहते हैं। हमारा राजा जो है वह तुम्हारा संगीत सुनना चाहते हैं। सुनना शब्द का अर्थ क्या है? వినాలనుకుంటున్నారు, చాహనా కోరుకోవడం, వినాలనుకుంటున్నారు. क्या तुम उन्हें अपना गाना सुनाओगी? क्या तुम अपना उन्हें अपना गाना सुनाओगी? నీవు నీ యొక్క గొంతుతోటి చక్కగా నీ పాట వినిపిస్తావా అని అడిగింది. लड़की की बातें सुनकर चिड़िया बोली, उस लड़की की बातें सुनकर चिड़िया बोली, यहाँ देखिए लड़की शब्द का पुंलिंग शब्द है लड़का। लड़की क्या बोली? लड़की के बातें सुनकर चिड़िया बोली, मेरा संगीत तो इन हरे भरे जंगलों खेतों में अच्छा लगता है। मेरा संगीत तो इनके हरे भरे పచ్చ పచ్చని जंगलों वनों में खेतों में, खेत खेत का अर्थ है పొలాలు, में अच्छा लगता है। अच्छा शब्द का विलोम विलोम शब्द क्या होता है? बुरा। अच्छा का विलोम शब्द बुरा। अच्छा लगता है। फिर भी मैं राजा को अपना गाना अवश्य सुनाऊंगी। ఫిర్ भी అయినప్పటికీ కూడా రాజుగారికి నా యొక్క పాటని తప్పకుండా అవశ్య తప్పకుండా సునాऊंगी వినిపిస్తాను అని అన్నది. ओके बच्चों, यहाँ आपको समझ में आई ना यह कहानी? अब जहाँ तक आपको समझ में आया उसका हम पता लगाएंगे। देखिए एक बार इन चित्रों के सहारे। यहाँ आपको पहले भी मैं बताई पर्यायवाची शब्द है, विलोम शब्द, लिंग, वचन। ओके बच्चा, आप लिख लिए ना ये पूरे? और के पास, के दूर, के ऊपर संबंध बोधक है, हाय, ओह, वाह या आदि तो विस्मयादि बोधक है। ओके, अब देखिए आपके समझ में जो आया, अब अब तक जो कहानी हमने पढ़े वह कहानी में आपको जो समझ में आया, आप इन चित्रों के सहारे मुझे बताइए बच्चों। यहाँ क्या दिखाई दे रहा है आपको? एक राजमहल, सुंदर राजमहल। इस सुंदर राज राजमहल में कौन रहते हैं? एक राजा रहता है। एक राजा एक राजा एक सुंदर महल में, बहुत सुंदर महल में रहता था। राजा को अपने सुंदर महल पर घमंड था, गर्व था। इसीलिए इस सुंदर महल को देखने के लिए कौन आते थे? इस सुंदर महल को देखने के लिए दूर दूर से, संसार के कोने कोने से यात्री आते थे। क्यों आते थे यात्री लोग? इस सुंदर महल को देखने के लिए आते थे। तो यात्री सुंदर महल को देखने के बाद एक यात्रा वृत्तांत पुस्तक में यात्रा के बारे में यात्रा वर्णन करते हुए, राजमहल का वर्णन करते हुए लिखे थे। उसके साथ साथ एक गाने वाली चिड़िया के बारे में भी लिखे थे। उस यात्रा वर्णन को राजा पढ़े थे। पढ़ने के बाद राजा को मालूम हुआ कि महल के पास वाले जंगल में एक गाने वाली चिड़िया रहती है। तब क्या करे राजा? सब लोगों से पूछा, क्या आपको मालूम है, आपने मुझे क्यों नहीं बताया? इस प्रकार पूछने पर पता चला कि किसी को भी दरबार में जो लोग हैं, किसी को भी उस गाने वाले चिड़िया के बारे में नहीं मालूम है। तो तब क्या किया राजा? सैनिकों को बुलाकर बोला, तुम लोग जाकर जंगल से उस चिड़िया को मेरे पास लाओ, मैं उस चिड़िया को देखना चाहता हूँ और उस चिड़िया के गाना गाने को मैं सुनना चाहता हूँ। तब सैनिक जंगल में चिड़िया को देखने के लिए ढूंढते ढूंढते गई। बहुत ढूंढने पर सैनिकों को एक लड़की मिली। उस लड़की को पूछने पर पता चला कि वह लड़की उस चिड़िया को जानती है। रोज वह लड़की सुबह से शाम तक काम करके थक जाकर संध्या समय घर लौटती है तो रास्ते भर इस चिड़िया की गाना सुनते हुए सुनती हुई घर पहुंचती हैं। गाना सुनने से क्या है, क्या होती है? अपना थकावट जो है वो पूरा वह लड़की भूल जाती है। समझ में आई बच्चों? यह विषय लड़की सैनिकों को बताई।
तो सैनिक क्या करे? लड़की, तुम तो उस गाने वाली चिड़िया को जानती हो ना, हम तुमसे अनुरोध करते हैं कि तुम उस चिड़िया को बुलाओ। तब लड़की ने आवाज दी, किसे? चिड़िया को। चिड़िया, हमारे राजा तुम्हारे गाने को सुनना चाहते हैं, क्या तुम अपना गाना राजा को अपना गाना सुनाओगी या ऐसा पूछी। तो चिड़िया उत्तर दिया कि मेरा गाना तो हरे भरे जंगलों में, खेतों में अच्छा लगता है, फिर भी मैं राजा को अपना गाना अवश्य सुनाऊंगी। इस प्रकार चिड़िया ने उस लड़की को उत्तर दिया। यह तक हमने पढ़ लिया बच्चों। दूसरा पार्ट जो है हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे। समझ में आया बच्चों आपको यह कहानी अच्छा लगा ना? तो इसके बाद मैं एक प्रश्न आपको देना चाहती हूँ। क्या है वह प्रश्न? प्रश्न देखिए आप, अभिव्यक्ति सृजनात्मकता। हमने इस कहानी में राजा के सेवकों, लड़की और चिड़िया के बीच भाषण को देखे हैं। उस भाषण को आप संवाद के रूप में लिखना है। संवाद बोले तो क्या है? बातचीत। राजा के सैनिक सेवक सेवकों ने क्या कहा, क्या पूछे, लड़की ने क्या उत्तर दी और चिड़िया को कैसे बुलाई, चिड़िया ने क्या जवाब दिया, इसका इन तीनों के बीच जो बातचीत हुई उन बातचीतों को संवाद के रूप में लिखकर लाइए। अच्छा बच्चों, मैं समझती हूँ कि आपको यह कहानी बहुत अच्छी लगी है। इस बार अगली बार हम दूसरा जो अनुच्छेद है उसके बारे में जानेंगे। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।